हेलो एवरिवन माई नेम इस दीरज टॉमर वेलकम बेक टू माई यूटूब चैनल दीरज मैदमेटिक्स क्लासेज तो जैसा कि स्टुडेंट्स हमारा लोगर्दम बाला कंसेप्ट कंटीनू चल रहा है जिसमें मैं आपको लोगर्दम के बारे में कम्पलीटली बता चुका ह हूं इसको कैसे रेप्रजेंट किया जाता है किस तरीके से रीड किया जाता है इसको मैं आपको पूरी तरीके से डिटल में बताया हुआ हूं और इसकी जो बेसिक प्रॉपर्टीज होती है उन बेसिक प्रॉपर्टीज में मैं आपको तीन प्रॉपर्टीज पढ़ा चुक हूं log m upon n to the base a यह भी मैं आपको read करा चुका हूं log m to the base a minus log n to the base a multiplication के लिए plus division के लिए minus का sign log में आता है जब इसको open करते हैं और log m raise to the power n to the base a is equal to n log m to the base a यानि m की power जो होता है वो log के multiply में आ जाता है ओके कि आज हम study करने वाले हैं कि लोगर्दम की basic property 4 ठीक है ना कौन सी property property 4 जो कि most important है और यह काफी आपको questions में देखने को मिलती भी है जब जो log का base होता है जब उसको chain करने के लिए बात की जाती है तब इस property का use किया जाता है जो आपके exams के point of view से काफी important है तो देखिए समझते हैं तो आज हम जिस property पर discussion करने जा रहे हैं वो property आपके सामने लिखी हुई है जैसे के log m to the base a is equal to 1 upon log a to the base m तो जब भी इसका मतलग क्या होता है कि log m का value हम किसके respect में निकाल रहे हैं a के respect में but यहाँ पर यदि आपको base को change करना है यानि log m का value निकाल रहे थे किसके respect में a के respect में और यदि अब आपको इसके base को change करना यानि log a की value निकालनी है m के respect में तो क्या formula use करते हैं तो उसके लिए formula हमारा होता है जब भी हमें base change करना होता है तो उसके लिए formula होता है log m to the base a is equal to 1 upon log a to the base m तो यहां से आप काम क्या कर देते हैं base को change कर देते हैं ठीक है न तो यह हमारा basic property 4 था जो काफी important है इसको example के साथ समझते हैं देखिए इस example को यदि आप देखें तो log 3 to the base कितना है 2 है यदि हमें इसका base change करना यदि हमें इसको लिखना है इसको हमें लिखना हो log 2 to the base 3 की form में convert करना हो तो किस तरीके से करेंगे तो देखिए इसको convert करेंगे 1 upon log जो यहां पर base है वो अब log का value बन जाएगा या लोग की value निकालेंगे किसके respect हो है 3 के respect में ठीक है न अब ही हम log 3 का value निकाल रहे थे किसके respect में 2 के respect में लेकिन हमने इसका base change कर दिया तो कैसे लिखेंगे इसको one upon log 2 to the base 3 ओके students next example देखते हैं यहां पर log 7 to the base 5 है जब हम इसके base को भी change करेंगे इनके इनको आपस में क्या कर देंगे change कर देंगे तो क्या हो जाएंगे 1 upon में आ जाएंगे ठीक है न तो log 7 यहां पर क्या था हमारा number था यहां पर 5 बेस था तो अब यह 5 हमारा number हो जाएगा और यह 7 बेस हो जाएगा तो log 7 to the base 5 को हम कैसे लिख सकते हैं 1 upon log 5 to the base 7 next देखते हैं log 28 to the base 3 है तो इसको जैसे ही हम इस formula के recording open करेंगे तो कितना हो जाएगा लॉग कितना हो जाएगा लॉग कि थिरी टूदी बेस 28 टूदी बेस 28 ओके स्ट्वेंट्स इस तरीके से हम इसको क्या करेंगे open करेंगे next example देखते हैं यह काफी most important example है इसको समझेए देखिए यह क्या है हमारा लॉग वन अपॉन थ्री का में वेलू निकालना है लॉग वन अपॉन थ्री टूदी बेस वन अपॉन फाइब यानि वन अपॉन फाइब के रेस्पेक्ट में अब इसको चेंज करना हो कि हमें लॉग वन अपॉन थ्री यानि लॉग वन अपॉन फाइब का वेलू वन अपॉन थ्री के रेस्पेक्ट में निकालना हो तो इसके कोलम कैसे लिखेंगे 1 upon log यहाँ पर base है तो यह number में आ जाएगा 1 upon 5 और जो number है वो किस में convert हो जाएगा base में तो हम इसको कैसे read करेंगे log 1 upon 3 to the base 1 upon 5 is equal to 1 upon log 1 upon 5 to the base 1 upon 3 I hope आपको यह समझ में आया हुआ next question देखिए next में क्या given है आपको log 5 to the base 1 upon 2 log 5 to the base 1 upon 2 को जब आप convert करेंगे तो 1 upon log 1 upon 2 to the base 5 अब आपका यह जो number था वो base में convert हो जाएगा जो base था वो number में convert हो जाएगा ठीक है ना तो इस तरीके से आप यहाँ से value निकाल सकते हैं similarly हम इसको भी लिखेंगे कि यहाँ पर क्या है log 1 upon 3 to the base 9 तो जब हम इसको convert करेंगे इस property के according तो जो हमारा base होगा वो number में convert हो जाएगा और जो number होगा वो base में convert हो जाएगा यानि इसको हम लिख देंगे 1 upon log 9 to the base 1 upon 3 तो यह आपका property number 4 था जो काफी important था यहाँ पर हम क्या करते हैं कि base को number में और number को base में convert करते हैं यदि आपको मेरा यह video lecture अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को subscribe करें well icon को press करें और मेरी इस video को जहाँ से ज़्यादा like करें share करें जिससे यह और भी students तक पहुंश सकें और वो भी logarithm वाले concept को clear कर सकें क्योंकि यह बहुत सारे exams के point of view से काफी important topic होता है और काफी बच्चों पर यह property यूज करना नहीं आता है इसलिए उनको काफी help मिलेगी इसलिए आप मेरी इस video को जहाँ से ज़्यादा share करें और चैनल को subscribe करें मिलते हैं next video में नई property के साथ thank you